हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? मैं हूँ फिरोज। हम इस video में आपको बताएंगे दोस्तों, एकदम मतलब बेस्ट नॉलेज देंगे। हमारे बहुत सारे भाई का जो जार मिक्सर होता है, उनका मिक्सर का ये कपलर इसमें तो सही है, लेकिन बहुत सारे जार में कट जाता है। तो उसका कपलर कैसा भी मुझे भी नहीं पता इसमें क्या कौन से मॉडल का कपलर लगा हुआ है और कैसे खुलेगा, आपको बताऊंगा अभी मैं कैसे खुलेगा। अभी एकदम प्रॉपर नहीं पता है, दो तरीके होते हैं खोलने के, इसमें कौन सा कपलर है आपको ये बताएंगे। और अगर आपके घर के मिक्सर का कपलर ख़राब हो गया है तो वो कपलर आप कैसे खोलोगे, क्या तरीका है कपलर खोलने का, इस video में हम आपको बताएंगे। अगर आपके घर के मिक्सर का कपलर कट गया है या ख़राब हो गया है तो उससे बदलने का बहुत ही आसान सिंपल, सिर्फ दस रुपये में आप ये सौ रुपये बचा सकते हो। दुकान पर जाओगे सौ रुपये पड़ जाएंगे, घर पर दस रुपये में भी चेंज कर सकते हो। कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों एक बात बताऊँ, आप अभी ना तो video को लाइक करना, ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना, video पूरी देखना। अगर कुछ नॉलेज मिले उसके बाद में आप लाइक करना और सब्सक्राइब भी करना। देखिए सबसे पहले आपको कपलर खोलने के लिए क्या करना होता है, आपको कपलर देखना होता है इसमें कौन सा कपलर लगा। मान लो ये कपलर आपका कट गया है तो नॉर्मली ये कपलर दो तरीके के आते हैं, एक ये और एक ये। आप कहोगे फिरोज़ भाई दिखने में तो सेम है जैसा ये है, केवल कलर चेंज है। नहीं, ये दोनों अलग मॉडल है, इसमें भी दो मॉडल आते हैं, कलर कोई सा भी हो इनमें दो मॉडल आते हैं। ये देखो, एक है ये चूड़ी वाला, एक है पुश वाला, दो कपलर हो गए ना, एक चूड़ी वाला एक पुश वाला। चूड़ी वाले में क्या होता है, जो मोटर की साफ्ट होती है उसमें थ्रेड होती है, चूड़ी होती है, ये चूड़ी टाइट हो जाती है, ये चूड़ी टाइट हो जाती है। उसके बाद में ये कपलर जो है ये इसमें फिक्स हो जाता है। लेकिन ये कपलर खोलने में थोड़ी सी परेशानी होगी आपको, क्योंकि इसमें थ्रेड टाइट होता है। कभी-कभी जार आपके जब ख़राब होते हैं, मिक्सर में पानी वगैरह जाता है तो इसमें जंग भी लग जाती है, तो और ज़्यादा परेशानी होती है खोलने में। और दूसरी चीज़, ये वाला कपलर लगा होता है, इसे बोलते हैं पुश वाला कपलर। इसके अंदर भी दो क्वालिटी आती है, हेवी और हल्की। ये तो हल्की क्वालिटी है, ये भी हल्की है। हेवी क्वालिटी का लगा होता है तो और खोलना मुश्किल होता है। ये देखिए, ये पुश वाला है, ये नॉर्मल क्वालिटी, ये खोलने में आसानी होती है। एक इसमें हेवी क्वालिटी आता है वाइट कलर में, यहाँ पर लोहे की पत्ती होती है, तो लोहे की पत्ती और मोटर के साफ्ट में जब पानी जाता है इसके अंदर थोड़ा बहुत, तो ये दोनों चीज़ आपस में इतनी बुरी तरीके से जंग लग के चिपक जाते हैं कि खुलता ही नहीं है जल्दी। तो आपको ये देखना है पहले तो। और नॉर्मल दो तरीके के आते हैं, भले पत्ती वाला हो नॉर्मल, ये पुश वाला हो गया, ये थ्रेड वाला हो गया। तो अगर पुश वाला है तो कैसे निकलेगा इसके अंदर से, और थ्रेड वाला है कैसे निकलेगा, आइए बताते हैं आपको। देखिए अगर पुश वाले के लिए सबसे पहले बताऊं, पुश वाले के लिए क्या करना होता है, आपको पेचकस दो साइड से लगाना होता है मिक्सर, दो सिंगल साइड से नहीं, दो साइड से, इस तरीके से एक पेचकस इधर से डालो, एक पेचकस इधर से डालो, और इस तरीके से कपलर को आपको open करना होता है। बस ध्यान रखें बॉडी वॉडी ना क्रैक हो। यहाँ से ये तो पहले से ही क्रैक थी मिक्सर की बॉडी हमारी, ये देखो ये नहीं निकल रहा है। वैसे मैंने पूरी ताकत लगाई, एक साइड से भी निकल जाता है बहुत बार। ये देखो मैं पूरी ताकत लगा रहा हूँ, अभी तो नहीं निकल रहा, कोशिश कर रहा हूँ मैं। मुझे लग रहा है पुश वाला कपलर नहीं है, वरना इतनी ताकत लगाने के बाद में ना आसानी से निकल जाता है ये कपलर। ये देखो निकल गया, मुझे लग रहा है भैया पुश वाला ही।
ये देखो, पता है क्या हुआ इस टाइम पे, लगा तो मैं ताकत रहा था, लेकिन ये पुश, ये हल्की क्वालिटी का कपलर लगा हुआ था, तो चेक करने में पुश वाला है कि नॉर्मल वाला। ये देखो, ये थ्रेड वाला कपलर था, ये देखो ये थ्रेड है ना यहाँ पर, ये थ्रेड है। देखो यहाँ की जो थ्रेड थी, यहाँ पे जो चूड़ी थी, पीतल लगा हुआ था, वो मोटर में ही फंसा रह गया। यहाँ पर देखो आप, फंसा रह गया। आप लोगों के साथ भी बहुत बार ऐसा होता होगा, आपको फिरोज भाई अब तो यार भाई पड़ी लकड़ी हो गई, अब ये कैसे खुलेगा? आपको बताते हैं। देखिए इसके लिए आपको क्या करना होता है, मिक्सर की तली को खोल लेना है सबसे पहले। तो हमने तली के पेज खोल दिए हैं। एक बात बताओ, अब यहाँ से मोटर को जाम करके कपलर खोल लेंगे। और इसी तरीके से अगर ये थ्रेड वाला कपलर है, आपको पहले से पता है, हम तो पुष्प के चक्कर में थे, उठाने के चक्कर में निकल गया, ज़्यादा ताकत भी नहीं लगाई। लेकिन अगर थ्रेड वाला है आपको पता है तो क्या करना, ऊपर से पहले आपको इस तरीके देखो, ज़्यादा नहीं करना वरना मिक्सर का बुश ख़राब हो जाएगा, ये चीज़ भी ख्याल रखना। आपको ऐसे रख के यहाँ पर मान लो ये कपलर लगा हुआ है इस तरीके से, आपको लगा फंसा के दिखाता हूँ, इस तरीके से मान लो लगा हुआ है, तो आपको इस तरीके से जिधर घड़ी चलती है उधर चोट मारने, झटके से मारना, मतलब तेज़ ज़्यादा नहीं मारना, बस झटका मारना है, ऐसा ठक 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 खुल जाएगा, झटके से तो खुल जाएगा, नहीं खुल रहा है तो मान लो अभी ये कपलर लगा केवल प्लास्टिक हटी, थ्रेड तो लगी हुई है, आपको मिक्सर के तली को पलटना है इस तरीके से। और यहाँ पर देखो एक ये नट लगा होता है, ये वाला ये नट दिख रहा है ना आपको, थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ ताकि सही से समझ आ जाए। ये नट दिख रहा है आपको, ये जो नट लगा हुआ है इसको आपको खोल लेना है यहाँ से। देखो हमने खोला, एकदम इतना आसान है, कहोगे फिरोज भाई इतना आसान था मुझे पता ही नहीं था। देखो आपको ये नट पहले ये खोलना है, उसके बाद ये वाला भी खोल देना है। और इसके अंदर एक छर्रा होता है, पॉइंट होता है, पॉइंट को निकालना है इसके अंदर से। पॉइंट आपको video में नहीं दिखेगा, दिख रहा हो शायद, अभी मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। हाथ ऐसे कर लेना है, आर्मेचर फ्री घूमे इसलिए एक पॉइंट लगा होता है आर्मेचर के नीचे, और वो पॉइंट खोना, आप ऐसे चोट मारना हर तरफ। ये देखो निकल आया ना पॉइंट, ये देखो अब ये पॉइंट निकल आया है। इसके बाद में पॉइंट को भैया खोना नहीं है, बहुत परेशान हो जाओगे। इतना काम करना तो इसमें ऑयलिंग भी कर देना ला, लास्ट में टाइट करते टाइम। ये देखो इसीलिए कहते हैं लोग, कहते हैं भाई कपलर तो पाँच रुपये का आता है, आप साठ सत्तर रुपये मिक्सर की मोटर का कपलर बदलना है ना तो अस्सी से सौ रुपये लो बल्कि, क्योंकि देखो कितनी मेहनत हो जाती है कभी कभी। कभी कभी तो आसानी से बदल जाता है, किस्मत है, कभी कभी भाई पूरी मिक्सर खोलनी पड़ती है, तली खोलनी पड़ती है, उसके बाद में ये काम होता है। ये देखो हमने फुल टाइट कर दिया इस नट को। अब हम क्या काम करेंगे, इसको बंद करते हैं। अब ये साफ्ट जल्दी नहीं घूमेगी। अब आपको ये कपलर का ये नट खोल के दिखाते हैं। ये देखो तो एकदम जाम हो गया पत्थर के तरीके। ये देखो, देखो आपको लाइव दिखा रहा हूँ मैं, ये देखो कितनी आसानी से खुल गई। ये देखो ना, पॉइंट निकालने के बाद में बहुत आसानी से खुल जाएगा। ये देखो खुल गया। अब आपको हैंड टू हैंड नया कपलर थ्रेड वाला इसमें लगा देना। ये कपलर है, हैंड टू हैंड लगा दो।
और टाइट भी कर दो। ये देखो हमने लगा के और टाइट भी कर दिया है। अब आप क्या करना है, बैक साइड देखो पूरा प्रोसेस देखना, कभी आप इतने पे ही छोड़ दो इसे। तो आपको दोबारा से ये नट खोलना है, दोबारा से इसमें जो पॉइंट लगा हुआ था वो पॉइंट डालना है इसके अंदर। ये वाला पॉइंट जो है ये इसके अंदर डाल देना है। अब इसमें ऑयलिंग करनी है आपको, हमने ऑयलिंग कर दी है इसके अंदर। अब आपको इस नट को लगाना है और इस नट की सेटिंग कैसे करते हैं देखना। इस नट को इतना टाइट करना है, अभी ये वाला नट नहीं लगाना है, इसके ऊपर का ये वाला। आपको इतना टाइट करना है कि आपका कपलर फ्री रहे, ना तो जाम रहे, एकदम फ्री रहे, मतलब बहुत ज़्यादा पिले भी ना रहे और फ्री भी रहे। इस टाइम पे ये हमारा कपलर जो है एक हाथ से नीचे, यहाँ से मैं कपलर को घुमा के भी देख रहा हूँ, यहाँ से मैं आपको सही से दिखाता हूँ थोड़ा सा। मैं एक हाथ से यहाँ से कपलर को घुमा के भी देख रहा हूँ, ये देखो। और अब ये इतने पे करना है आपको। अब आपको ये, ये नट को टाइट कर देना है, सिंपल है एकदम। और आपको अंदर वाले को नहीं टाइट करना है, अब आपको बाहर वाले को फुल टाइट कर देना कि ये अंदर वाला उतने पे ही रुका रहे। ये टाइट हो गया है दोस्तों। अब आपको इसे फिक्स कर देना है। कपलर एकदम सही तरीके से चेंज हो गया है इसका मिक्सर का। अब मैं आपको बताऊं दोस्तों, अब अगर video पसंद आई है तो video को लाइक कर दे और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। मिलता हूँ ऐसी अगली video में अगले topic के साथ में। जय हिंद।